CBI अब उपन्यास लिखने लगी है ये कड़ी फटका ज्ञार्खन हाई कोट ने CBI को लगाई है 78 दिनों के बाद भी जज उत्तम आनंद मौत मामले का खुलासा CBI नहीं कर पाई है और इस बात को लेकर ज्ञार्खन हाई कोट खफा है दरसल धनबात के जज उत्तम आनंद मौत मामले की सुनवाई आज ज़ार्खन हाई कोट में चीफ जस्टिस डॉक्टर अविरन जुन और जस्टिस सुजीत नरायन प्रशाद की खंटपीट में हुई इस दोरान हाई कोट ने CBI की चार्शीट पर नाराज की जटाई और कहा कि CBI अब उपन्यास लिखने लगी है CBI की चार्शीट में सिर्फ ये बात सामने आई है कि आटो ड्राइवर लखन वर्मा और सहयोगी राहुल वर्मा ने हत्या की इरादे से जच को आटो से टक करमारी थी इस मामले में CBI के कारप्रनाली को लेकर जारखन हाई कोट ने मौकिक टिपणी में कहा था कि इस केस में पहले भी जहां खड़े थे आज भी वही खड़े हैं और CBI एक प्रोफेशनल एजनसी की तरह जाच ही नहीं कर रही है इतने बड़े केस का ऐसा हाल होगा तो पूरे देश में क्या संदेश जाएगा फिलाल अस मामले की अगली सुनवाई 12 नवंबर को होगी गौरतलब है कि मामले को लेकर सुप्रीम कोट ने भी संग्यान लिया था और इसकी जाच जल्द से जल्द करने के निर्देश दिये थे पूरबाद के बरिये नयाइक प्रदाधिकारी उत्तमानंद के मौद के मामले पर जहरकम चन्याले में मन्य मुक्नियामूर्ती डॉक्टर रवी रहिया ने उन्यामूर्ती सुजित नारायन प्रशाथ की खंड़पीट में सुनवाई हुई मन्य खंड़पीट के समझ CBI के द्वारा अपनी अध्यतन रिपोर्ट पेस की गई थी जिस पर कड़ी नाराजगी जताते हुए मन्य खंड़पीट ने कहा कि ये उपन्यास के जैसा मोटा होता जा रहा है लेकिन इसमें अभी तक कुछ निकल कर नहीं आ रहा है साथ ही उन्होंने ग्रीज सचीव को इस मामले पर एफसल और एफसल लेबरेटरी के मामले पर ग्रीज सचीव को अगली सुनवाई के दौरान जवाब दने को कहा है इस मामले में बिश्तित सुनवाई के लिए 12 नौंबर का समय निर्धारिट किया गया है